मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादों ने लोगपत मुबाइल एप का शुभारम किया है मुबाइल एप के शुभारम पर मुख्यमंत्री ने कहा कि 40,000 किलो मीटर में लोग निर्मान विभाग सजकता से या मौका ना लाए कि कोई फोटो खीचना पड़े मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादों ने कहा कि मैं उमीद करता हूँ कि लोग निर्मान विभाग जिस प्राकार से अच्छे काम नवाचार कर रहा है नवीन तकनीकी होती ही इसलिए है कि इसका उपयोग किया जाए जितना हम नई तकनीक के माध्यम से involvement में आएंगे उतना ही हमारा उनसे संपर्ख होगा उतना ही जनता के कल्यान के लिए नए नए रास्ते खुलते जाएंगे ऐसे में ये नवाचार लोग निर्मान विभाग के लिए भी फलदाई होगा और सरकार के लिए भी शुबदाई होगा मेरी आपनी और आप सब को इस काम के लिए बधाई और प्रदेश की जनता की ओर से आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि एलेक्ट्रोनिक और प्रिंट मीडिया के हमारे सारे मित्र यहाँ पर मौजूद है और आप इस बात को लोगों तक पहुँचाएं मैं विभाग से कहूँगा कि गड़े हो और कोई फोटो खीच कर दे यह अच्छी बात है लेकिन उससे भी अच्छी बात यह है कि गड़े हो ही ना कि जितनी नई तकनिक के माध्यम से हम अपनी इनवाल्मेंट लाएंगे हमारा उससे संपरक आएगा वह उतनी जनता के कल्यान के लिए नए नए रास्ते खोलती ऐसे में यह नवाचार विभाग के लिए फलदाई हो सरकार के लिए भी शुबदाई हो मेरी अपनी और से सब दें आप सब इस बात को पहुचाएं इस फोटो एप के माध्यम से होने वाली असुविदा को लेकिन मैं विभाग से कहूंगा कि कोई गड़े हो और फोटू खेच के दे यह एक अच्छी चीजे के वह जानकरी देंगे लेकिन और अच्छी बात तो यह होगी कि गड़ अच्छा है क्योंकि हमारी सजगता से इस सारी बात आती लेकिन हम सब जानते हैं बरसात का समय है डामर और पानी की दुस्मनी है डामर के सड़क के उपर जब कहीं जल भराओ की इस्तिधी बनेगी या ऐसे कोई हैवी बहान ये भी एक थोड़ा हमारे लिए चुनोती पूर नो मसला है